हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Study rule में। फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे विज्ञान के महत्वपूर्ण आपके बहुविकल्पीय प्रश्न देखेंगे, ठीक है, जो आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, किसी न किसी ईयर में आपके पूछे गए हैं सभी सभी क्वेश्चन इसमें, ठीक है ना। तो देखेंगे ये आपका जो जितने भी क्वेश्चन हमने लिए हैं, ठीक है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा, ठीक है ना। तो इसमें से आपको समझ लीजिए कि बोर्ड एग्जामों में बहुत से ऐसे क्वेश्चन होंगे जो आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है ना। तो आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है ना। तो देखिए पहला क्वेश्चन जो है हमारा, पहला क्वेश्चन देखेंगे सबसे पहले कि यदि वस्तु का प्राप्त प्रतिबिंब छोटा व आभासी हो तो प्रयुक्त दर्पण होगा। अब देखिए कि हम जानते हैं कि कोई एक ऐसा दर्पण होता है जिसमें हमेशा प्रतिबिंब छोटा बनता है और आभासी बनता है, तो वो कौन सा दर्पण होता है? वो होता है आपका उत्तल दर्पण। कौन सा होता है? उत्तल दर्पण। वो उत्तल दर्पण होता है, ठीक है ना। इसमें कैसे होता है, देखिए ये वाला जो दर्पण है आपका उत्तल दर्पण होगा, ठीक है ना। इसके उभरे हुए भाग से क्या किया जाता है, परावर्तन किया जाता है। तो ये वाला जो है आपका उत्तल दर्पण हो गया। इसमें हमेशा क्या होता है कि इधर इधर क्या बनेगा, छोटा और आभासी बनेगा दाहिने तरफ में, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका पहला वाला क्वेश्चन। तो समझ में आ गया होगा आप लोगों को कौन सा वो दर्पण हो गया, उत्तल दर्पण, ठीक है ना। अब देखेंगे नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका कि मानव नेत्र, मानव नेत्र, मानव नेत्र का प्रतिबिंब बनाती है। देखिए मानव नेत्र वस्तु का प्रतिबिंब बनाती है, कहाँ बनता है? हम जानते हैं कि जो हमारी आँख होता है वो आँख पे, हम लोगों का आँख पे प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है, तो आप सभी लोगों को याद होगा रेटिना। लेकिन इस ऑप्शन में रेटिना कहीं लिखा है? नहीं लिखा है ना। तो इसीलिए आप थोड़े से किसी भी शब्द को अंग्रेजी भी सीखना चाहिए, ठीक है ना। रेटिना, तो इसमें रेटिना किसको कहा जाता है, तो रेटिना कहा जाता है इसी को दृष्टि पटल को, ठीक है ना। रेटिना किसको कहा जाता है, दृष्टि पटल को हिंदी में आ, हिंदी में कहा जाता है और इंग्लिश में रेटिना कहा जाता है। तो इसलिए दृष्टि पटल को आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है ना। इसका नाम रेटिना का हिंदी नाम होता है दृष्टि पटल, ठीक है ना। तीसरा वाला क्वेश्चन आप देखेंगे, समझ में आ गया होगा कि हम लोगों के आंख में वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ पे बनता है, तो दृष्टि पटल पे या रेटिना पे बनता है। तीसरा वाला देखेंगे क्वेश्चन। देखिए तीसरा जो क्वेश्चन कह रहा है आपका क्या है कि विद्युत परिपथ में, विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति का सही सूत्र कौन सा है, विद्युत शक्ति का सही सूत्र कौन सा है, तो ये है आपका ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। P बराबर आई स्क्वायर आर होता है, ठीक है ना।
इसका, इसका और भी फा-, फार्मूले होते हैं, जो P बराबर वी आई भी होता है एक फार्मूला, एक होता है P बराबर P बराबर V स्क्वायर अपान आर होता है, ठीक है ना। तो इसके कई से फार्मूले होते हैं, P बराबर V square upon R, P बराबर वी आई, P बराबर आई स्क्वायर आर, ठीक है ना। तो इसका तीसरे का आंसर आपको समझ में आ गया। अब देखेंगे चौथा वाला क्वेश्चन। और देखिए ये, ये भी चीज़ देखते चलिए कि कौन-कौन से एग्जाम में ये पूछा गया है। देखिए ये 2023, 2021 और 2017 में ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है, ठीक है ना। ये वाला है प्रश्न आपका कि विद्युत बल्ब में प्रयुक्त तंतु बना होता है, प्रयुक्त तंतु बना होता है किस चीज़ का बना होता है? तो आप सभी लोगों को पता होगा कि ये, अ, आपका ऑप्शन नंबर नाइक्रोम दिया है, टंगस्टन, कॉपर और मैग्नीज। तो किसका बना होता है? टंगस्टन का, क्योंकि इसकी जो गलनांक होता है ये उच्च होता है, इसकी वजह से विद्युत बल्ब में जो तंतु बनता है वो ऐसी धातु की बनाई जाती है जिसकी गलनांक क्या होती है, उच्च होती है। तो वो टंगस्टन धातु है जिसकी गलनांक क्या होती है, उच्च होती है, ठीक है ना। तो इसका ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। पांचवा वाला क्वेश्चन देखेंगे। पांचवा जो क्वेश्चन है आपका, देखिए जीवाश्म ईंधन है। जीवाश्म मतलब देखिए इसको सबसे पहले तोड़ के समझिए कि जीवाश्म होता क्या है। जीवों का मतलब अंश होना चाहिए। तो हम लोग जानते हैं कि करोड़ों वर्ष पहले हजा-, या हजारों वर्ष पहले जो हमारे पृथ्वी के अंदर, अ, पेड़ पौधे दब गए थे या जीव जंतु दब गए थे, उन्हीं की मतलब जो भी अवशेष हैं उन्हीं से हम लोगों को कोयला प्राप्त होता है। जैसे पेड़ पौधों से कोयला प्राप्त हो गया और उसमें जीवाश्मों से पेट्रोल वेट्रोल मिलता है, तो ठीक है ना। तो ये जीवाश्म ईंधन यही पूछ रहा है कि जीवाश्म ईंधन कौन से हैं इसमें। तो जीवाश्म ईंधन आपके कौन कौन से हैं, कोयला और पेट्रोल है। देखिए ये वाला भी ऑप्शन आपका सही है, कोयला वाला, लेकिन करेक्ट आंसर हमको देखना है तो इसमें पेट्रोल भी दिया हुआ है ना, तो इसलिए ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा सी, वो आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। समझ में आ गया आप लोगों को। अब देखेंगे छः नंबर क्वेश्चन। छः नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है आप लोगों को कि चुंबकीय बल रेखाएं क्या होती हैं। क्या होती हैं मतलब आपके ऑप्शन दे दिया है कि सदैव समांतर होती हैं, एक बिंदु पर मिलती हैं, एक दूसरे को कभी नहीं काटती और परस्पर काटती हैं। तो आप लोग सभी लोग देखे होंगे कि चुंबकीय जो बल रेखाएं होती हैं वो समांतर तो नहीं होती हैं, न ही किसी एक ही बिंदु पर मिलती हैं, लेकिन वे एक दूसरे को कभी नहीं काटती हैं। यही वाला जो हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, कि चुंबकीय बल रेखाएं जो होती हैं वो एक दूसरे को कभी नहीं काटती हैं, ठीक है ना। आप लोगों को, अ, आंसर पता चल गया कि एक दूसरे को कभी नहीं काटती हैं चुंबकीय बल रेखाएं, ठीक है ना। अब देखेंगे, अब देखेंगे सात नंबर क्वेश्चन। देखिए सात नंबर जो क्वेश्चन है आपका कि किलोवाट घंटा किस भौतिक राशि का मात्रक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, देखिए समय का तो हो नहीं सकता, द्रव्यमान का भी हो नहीं सकता, अब ये बच गए ऊर्जा और शक्ति। तो इन्हीं दोनों में से आप लोगों को अच्छे से चूज करना है कि कौन सा हो सकता है, ठीक है ना। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऊर्जा, ठीक है ना, वो हो जाएगा आपका ऊर्जा।
ठीक है ना। तो अब देखेंगे आठ नंबर क्वेश्चन। आठ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका कि कॉपर सल्फेट के जलीय विलयन के पीएच का मान होगा, ठीक है ना। कॉपर सल्फेट के जलीय विलयन के जलीय विलयन के पीएच का मान क्या हो जाएगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो पहला वाला जो ऑप्शन है आपका, वो पहला वाला जो ऑप्शन है, इसका मतलब क्या होता है, सात से कम, ठीक है ना, सात से कम होता है। इसका मतलब कॉपर सल्फेट के जलीय विलयन का मान कितना होता है, तो सात से कम होता है, ठीक है ना। पहला वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखेंगे नौ नंबर क्वेश्चन। नौ नंबर क्वेश्चन देखिए, ये दो दो हज़ार बाईस और इक्कीस में पूछा गया वाला क्वेश्चन है। नौसादर की कास्टिक सोडा के साथ अभिक्रिया अभिक्रिया होती है तो इसमें पूछ रहा है नीचे में जेड होगा, जेड क्या होगा, ठीक है ना। ये इसको जेड को पूछा है कि जेड क्या होगा, में जेड है ये वाला, इसकी जगह पे क्या हो सकता है। तो देखिए N H four C L plus N A O, इसकी आ, दोनों की अभिक्रिया की जा रही है तो बन रहा है आपका N A C L sodium chloride बन रहा है और यहाँ पे जल बन रहा है, ठीक है ना। तो ये जेड क्या हो सकता है, जेड क्या होगा। अब देखेंगे कि देखिए यहाँ पे N H four C L यहाँ पे तो दिया हुआ है, ठीक है ना, लेकिन यहाँ पे देखिए इसमें नाइट्रोजन कहीं दिख रहा है, इधर वाले में नाइट्रोजन नहीं दिख रहा है ना, तो इधर से हम लोग एक नाइट्रोजन लेंगे, ठीक है ना, एक उधर से नाइट्रोजन ले लिया, ठीक। अब क्या बच गया आपका, अब देखेंगे हाइड्रोजन की कितने परमाणु हैं या कितने अणु हैं, ठीक है ना। तो हाइड्रोजन के यहाँ पे चार हैं, ठीक है, और एक मिलके पाँच हो गया, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे कितने हैं, दो है, लेकिन तीन नहीं है, मतलब नाइट्रोजन के एक परमाणु हो गए और हाइड्रोजन का तीन परमाणु मिलके क्या बोल गया आपका एन एच थ्री बन गया अमोनिया, ठीक है ना। तो यही आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सी वाला जो करेक्ट है। जो आप देखेंगे क्या करेंगे, ये समीकरण को संतुलित करना यदि आप लोग सीख गए तो आप लोग यहाँ पे बता सकते हैं कि यहाँ पे क्या हो सकता है जेड की जगह पे, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी वाला, नौ का सी वाला करेक्ट हो जाएगा आपका एन एच थ्री, ठीक है ना, अमोनिया। आ गया होगा आप लोगों को समझ में, क्योंकि देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन की काउंटिंग करेंगे तो इधर आपके देखिए पूरे मिलके कितने हो जा रहे हैं, पूरे पाँच हो रहे हैं, लेकिन इधर पे देखेंगे तो बस यहाँ पे देखिए जल में लिया गया है दो, ठीक है ना, एच टू, लेकिन यहाँ पे तीन अभी बच रहा है तो हाइड्रोजन के अभी तीन लेंगे, और यहाँ पे नाइट्रोजन देखिए नाइट्रोजन का अभी किसी के साथ अभिक्रिया नहीं हुआ है तो नाइट्रोजन भी ले लेंगे, ठीक है ना। समझ में आ गया होगा आप लोगों को। अब देखेंगे दस नंबर क्वेश्चन। दस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका कि निम्न में से निम्न में से निम्न में से किसमें कार्बन कार्बन के मध्य द्विआबंध पाया जाता है। तो हम लोगों ने पढ़े होंगे I U I U P S C में कि एल्केन, एल्कीन, एल्काइन तीन होते हैं ना आपके। तो एल्केन में क्या होता है, सिंगल बॉन्ड बनता है, एल्काइन में क्या होता है, डबल बॉन्ड, और L alkane, alkene, alkyne, alkyne में क्या होता है, ट्रिपल बॉन्ड। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो इसमें कह रहा है कि कार्बन कार्बन के मध्य द्विआबंध मतलब कि दो आबंध बनने वाले को क्या कहते हैं, एल्काइन कहा जाता है। तो एल्काइन का मतलब क्या हो गया, एथाइन, ठीक है ना, क्या हो गया आपका एथाइन। तो आपका 10 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, अरे एल्केन एल्कीन, एल्कीन होगा ना, एल्कीन होगा, एल्केन एल्कीन एल्काइन। तो इसमें एल्कीन कौन सा सेकंड होगा ना, तो ये वाला बी वाला जो हो जाएगा आपका करेक्ट हो जाएगा, एल्केन एल्कीन, ठीक है ना। एल्कीन क्या होता है, डबल बॉन्ड, और एल्काइन क्या हो जाता है, ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है ना। समझ में आ गया आप लोगों को। अब देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन, ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे। ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्न में से कौन सी संयोजन अभिक्रियाएं हैं। देखिए संयोजन यहाँ पे कौन कौन सी अभिक्रियाओं में लग रहा है कि संयोग कर रहा है, तो देखिए यही वाले जो दूसरा और ये तीसरा वाले को यहाँ पे देखिए अलग अलग है, यहाँ भी और यहाँ भी क्या है अलग अलग है। तो आपका जो दूसरा और तीसरा है वो करेक्ट हो जाएगा। तो इस देखेंगे ऑप्शन में कौन सा वाला करेक्ट है, तो ये डी वाला जो है आपका ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा। तो ठीक है, ग्यारह का आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखेंगे बारह नंबर क्वेश्चन। बारह नंबर जो क्वेश्चन है आपका कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, ठीक है ना। निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, तो इस यहाँ पर देखेंगे पढ़ेंगे कि सभी धातु सभी धातु कार्बोनेट अम्ल से अभिकृत होकर लवण, जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न करते हैं। देखिए कह रहा है कि गलत वाला कौन सा ऑप्शन है, ठीक है ना। तो ये पहला वाला जो ऑप्शन है वो तो आपको क्या लग रहा है, सही है कि गलत? सही लग रहा है ना, तो सही है, ये वाला पहला वाला ऑप्शन सही है। लेकिन दूसरा वाला देखेंगे कि सभी धातु ऑक्साइड जल से अभिकृत होकर लवण तथा अम्ल बनाते हैं, तो क्या ये आपको ये सही लग रहा है? नहीं, तो यही वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। गलत हो जाएगा मतलब कि यही वाला इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। यही वाला इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कौन सा, बी वाला आपका बारह का बी, ठीक है ना, बारह का बी हो गया। अब देखेंगे तेरह नंबर क्वेश्चन। तेरह नंबर जो क्वेश्चन कह रहा है आपका कि पित्त का निर्माण होता है, ठीक है ना। देखेंगे इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा, पित्त का निर्माण होता है तो कहाँ होता है, आप सभी लोगों को ये वाला क्वेश्चन का आंसर तो पता ही होगा, कहाँ पे होता है, यकृत में होता है। आपका तेरह नंबर जो तेरह नंबर का जो क्वेश्चन है आपका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखेंगे चौदह नंबर क्वेश्चन। देखिए आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिएगा, और आप मेरे चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है ना। अब देखेंगे चौदह नंबर क्वेश्चन। चौदह नंबर को जो क्वेश्चन कर रहा है आपका कि निम्न में से निम्न में से कौन से समूह में केवल जैव निम्नीकरणीय निम्नकरणीय पदार्थ नहीं है, ठीक है। इसमें कह रहा है कि आपका जैव निम्नकरणीय पदार्थ नहीं है, तो कौन सा वाला ऑप्शन नहीं है, तो वो है आपका ऑप्शन नंबर जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, देखिए घास, लकड़ी एवं प्लास्टिक, ये क्या है आपके जैव निम्नकरणीय पदार्थ नहीं है, क्योंकि इसमें प्लास्टिक जुड़ा हुआ है, ठीक है ना।
अब देखेंगे, अब देखेंगे पंद्रह नंबर क्वेश्चन। पंद्रह नंबर जो क्वेश्चन है आपका, पंद्रह नंबर जो क्वेश्चन है कि फेफड़ों में शुद्ध रुधिर आता है। अब देखेंगे कि फेफड़ों में शुद्ध रुधिर कहाँ से आता है, तो आपका जो पंद्रह नंबर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका बाएं निलय से। कहाँ से? बाएं निलय से आता है, ठीक है ना। फेफड़ों में शुद्ध रुधिर कहाँ से आता है? तो बाएं निलय से आता है, ठीक है ना। अब देखेंगे सोलह नंबर क्वेश्चन। सोलह नंबर जो क्वेश्चन कह रहा है आपका कि कोशिकीय प्रक्रमों में ऊर्जा मुद्रा है। ऊर्जा मुद्रा क्या है आपका? तो सोलह नंबर का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा आपका option number C A T P, ठीक है ना। सोलह का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा आपका सी ए टी पी। अब देखेंगे सत्रह नंबर क्वेश्चन, ठीक है ना। सत्रह नंबर जो क्वेश्चन है वो है आपका द्विनिषेचन क्रिया में, द्विनिषेचन क्रिया में त्रिक संलयन के पश्चात बनने वाले ऊतक का नाम है, ठीक है ना। इसका जो करेक्ट आंसर है सत्रह नंबर का, सत्रह नंबर का जो करेक्ट आंसर है वो होता है आपका भ्रूणपोष, ठीक है ना, भ्रूणपोष। तो द्विनिषेचन क्रिया में त्रिक संलयन के पश्चात बनने वाले ऊतक का क्या, ऊतक को क्या कहते हैं? तो भ्रूणपोष कहा जाता है। सत्रह का जो ए वाला करेक्ट हो जाएगा आंसर आपका। देखेंगे अट्ठारह नंबर क्वेश्चन। अट्ठारह नंबर जो क्वेश्चन कह रहा है आपका कि बिंदु स्राव किसके द्वारा होता है? बिंदु स्राव किसके द्वारा होता है? रंध्र के द्वारा, जल रंध्र के द्वारा, मूल रोम के द्वारा, पुष्प कलियां द्वारा। तो जो अट्ठारह नंबर का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा आपका जल रंध्र के द्वारा। किसके द्वारा? बिंदु स्राव किसके द्वारा होता है? तो जल रंध्र के द्वारा होता है। अब देखेंगे अट्ठारह नंबर क्वेश्चन। अट्ठारह नंबर जो क्वेश्चन है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, और ये आ, आसान भी क्वेश्चन है। शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? तो आप सभी लोगों को पता होगा कि शुद्ध जल का जो पीएच मान होता है वो होता है आपका सात होता है। कितना होता है शुद्ध जल का पीएच मान? सात होता है। और अम्लों का पीएच मान कितना होता है? जीरो से कम होता है, अरे सात से कम होता है, ठीक है ना। शुद्ध जल, अरे अम, अम्लों का जो अम्ल होते हैं उनका पीएच वैल्यू कितना होता है? सात से कम, और क्षार, क्षार का क्या होता है? सात से अधिक होता है, ठीक है ना। अभी आप लोगों को एक क्वेश्चन दिया जा रहा है कि हम लोगों के जो ब्लड का कितना पीएच मान होता है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है ना। अब देखेंगे बीस नंबर जो क्वेश्चन है, बीस नंबर जो क्वेश्चन है लास्ट क्वेश्चन है आप लोगों को, ठीक है ना, कि पुरुष में लिंग गुणसूत्र होता है। अब देखिए जो पुरुषों में जो लिंग गुणसूत्र होता है वो होता है आपका पहला वाला जो करेक्ट हो जाएगा आंसर एक्स और वाई, ठीक है ना। कौन सा होता है? एक्स और वाई, मतलब हम ही लोगों से निर्धारित होता है कि लड़का होगा कि लड़की, ठीक है ना। पुरुषों से ही निर्धारित होता है कि लड़का होगा या लड़की, लेकिन दोष किसको दिया जाता है? महिलाओं को, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। महिलाओं में जो पाया जाता है गुणसूत्र वो होता है यक्स यक्स, ठीक है ना। महिलाओं में जो गुणसूत्र पाया जाता है वो पाया जाता है आपका यक्स यक्स। ये कोई ऐसा नहीं है वाई और यक्स, ये अलग अलग चीज़ें हैं, लेकिन पाया जाएगा। देखिए ऊपर वाला पुरुषों में पाया जाता है एक्स वाई और महिलाओं में पाया जाता है यक्स यक्स, ठीक है ना।
तो ये था हम लोगों का वीडियो, और आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, और आप मेरे चैनल पे नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।